नमस्कार दोस्तू मैं हूँ प्रतीक स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पर तो भाई इंडियन रोड्स पर कार या बाइक चलाने वाले काफी सारे लोग ऐसे हैं जिनके अंदर एक बड़ी ही गंदी आदत है अलागी वैसे आदते हैं तो कई सारी गंदी हैं जनके बारे में हम अकसर ही बात करते हैं लेकिन एक जो सबसे जादा देखा जा रहा है वो है बिना देखे अपने गाड़ी को लिंक रोड से में रोड पर ले आना मतलब आप ये समझ सकते हैं कि लोगों के दिमाग में अभी तक ये चीज नहीं बैट पाई है कि इन दोनों रोड के बीच डिफरेंस क्या होता है ये भाई लोग बिना इधर उधर देखे स्पीड में अपने गाड़ी को सीधा में रोड पर गुसा देते हैं जिससे कई बार सामने चल रहे लोग अनकंट्रोल हो जाते हैं और एक्सिडेंट हो जाता है और आज भी आप वैसा ही कुछ देखेंगे जिसे इंस्टाग्राम पर कई सारी विवर्स ने शियर किया है अगर आपके पास भी किसी एक्सिडेंट का फोटो या वीडियो है तो प्लीज सारी डिटेल्स के साथ मेरे इमेल, फेस्बुक या फिर इंस्टाग्राम पेज पर शियर करें ये इंसिडेंट रिसेंटली करनाठका में किसी जगा पर हुआ है जिसे मिस्टर सूर्य अभी ने अपने इंस्टाग्राम पर डाला है यहाँ पर आप क्लियर्ली देख पा रहे हूंगे भाई अपने बाइक से एक सिंगल रोड से होते हुए जा रहे हैं अब शुरू में तो आपको ऐसा लगा होगा कि भाई ओवर स्पीडिंग या फिर गलत तरह से ओवर टेक कर रहे होंगे जिससे इनका कंट्रोल खो गया है लेकिन ऐसा बिलकुल भी नहीं है भाई नॉर्मल स्पीड में सीधा आ रहे थे तभी ये ब्रज़ा वला अचानक लिंक रोड से में रोड पर आ गया है और इसी से लड़ने से बचने के लिए सेंट्रो अलिभाई ने स्टेरिंग को गुमाया और गाड़ी अनकंट्रोल हो गई अलाकि यहां पर अच्छी बात ये थी कि कोई बड़ा हाथसा नहीं हुआ गाड़ी स्किड करते हुए गई है और इसका पहिया भी हवा में उठ गया था लेकिन फॉर्चनेटली ये पल्टी नहीं परना शायद अंदर बैठे लोगों को चोटे आ जाती है तो भाई आ आप सभी ऐसी गलतिया मत करें रोड पर चलते हुए हमेशा रूल्स को फॉलो करें वरना ऐसा सिचुएशन बन सकता है वाकि आपका इस पर क्या मानना है कॉमेंट में बताईए